अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में बहुत ही खूबसूरत सा मैं आप लोगों के साथ स्लीव का डिज़ाइन शेयर करूंगी, जिसमें मैं इन दोनों लेसेस का इस्तेमाल करूंगी और साथ में जो है वो मैं स्लीव को कुर्ती के साथ स्टिच करना भी बताऊंगी। पिछली वीडियो में मैंने इसकी कुर्ती की कंप्लीट cutting और Stitching की वीडियो आप लोगों के साथ शेयर की थी, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, अगर कोई सीखना चाहे तो वहाँ से सीख सकते हैं। अब सबसे पहले जी हम स्लीव का नाप ले लेंगे। यहाँ पे स्लीव की लंबाई सेवनटीन एंड हाफ इंचेस पे मैंने ली है। अच्छा, स्लीव की लेंथ कम है तो यहाँ पे मैंने अलग से फैब्रिक ऐड किया है, जिसकी लंबाई जो है वो फोर इंचेस पे आ रही है। ये कपड़ा साइड में से निकला हुआ था और दोनों स्लीव के लिए मैंने एक साथ ही कट किया है। अब स्लीव के फैब्रिक को हम जल्दी से उल्टा कर लेंगे क्योंकि इसके ऊपर हमने ग्राफ बना लेना है स्लीव के लिए। यहाँ पे मैं कफ वाली स्लीव्स बनाऊंगी जिसमें हल्की सी चुनट ऐड करूंगी और साथ में इन स्लीव्स को हम थोड़ा सा पफ स्टाइल में रखेंगे, इसलिए मैंने इसकी लेंथ ज़्यादा रखी है। और यहाँ पे जी सबसे पहले इस तरह से हम स्लीव के लिए निशान लगा लेंगे। अच्छा, यहाँ पे मैं पफ स्टाइल में बना रही हूँ तो उसके लिए इसकी चौड़ाई मैं फाइव इंचेस पे ऊपर की साइड लूँगी और यहाँ पे इसकी लंबाई भी जो है वो मैं फाइव इंचेस पे लूँगी क्योंकि कपड़े की लेंथ जो है वो कम है, अगर ज़्यादा हो तो आप ज़्यादा लंबाई पे भी रख सकते हो। और इसको हम हल्का सा जो है वो चुनट स्टाइल में बनाएंगे, ज़्यादा नहीं रखेंगे। तो इस तरह से देखिए मैंने इन दोनों निशानों को मिला लिया है। अब जहाँ तक हमने फाइव इंच की लंबाई पे निशान लगाया था वहाँ पे हम स्लीव की चौड़ाई के लिए निशान लगा लेंगे, जो कि मैंने एट एंड हाफ इंचेस पे ली है। आपकी जितनी होगी आप उतनी लोगे। उसके बाद टू एंड हाफ इंच या थ्री इंच नीचे की तरफ करते हुए जो हम निशान लगाते हैं वो यहाँ पे मैं अभी नहीं लगाऊंगी। जब मैं स्लीव की फिटिंग दे दूंगी उसके बाद मैं इसके ऊपर गोलाई की cutting कर लूँगी, जो कि हम एंड में करेंगे। अब इस तरह से ऊपर से हम गोलाई दे देंगे जहाँ पे कॉर्नर है और नीचे की साइड पे भी हम इस तरह से गोलाई दे देंगे और सिंपल जो है वो इसकी पहले इसी तरह से cutting कर लेंगे। अगर आपको वो तरीका आसान लगता है नीचे की साइड करते हुए गोलाई दे के cutting करना, तो आप पहले उस तरह से cutting भी कर सकते हो।
अब नीचे की
साइड भी कपड़े को हमने खुला रखना है क्योंकि हमने इसमें कफ ऐड करना है चुनट ऐड करके। तो यहाँ पे मैं टेन इंचज़ की चौड़ाई तक यहाँ पे निशान लगा लूँगी, बाकी एक्स्ट्रा कपड़े को यहाँ से कट कर लूँगी। अब जो नीचे की साइड का हमने फैब्रिक कट किया था उसको हमने इसी की चौड़ाई के हिसाब से कट कर लेना है। अब जो मैंने नीचे की साइड का फैब्रिक कट किया था उसको हमने लेस लगा के इसके साथ जोड़ लेना है, लेकिन इससे पहले हम स्लीव के ऊपर यहाँ पे कट लगा लेंगे, एक इस साइड की तरफ छोटा सा और दूसरा जो है वो ऊपर की साइड की तरफ इस तरह से। अब यहाँ पे सबसे पहले जो नीचे की साइड का हमने फैब्रिक लिया था उसके ऊपर हम लेस को यहाँ पे देखें सीधा करके रखते हुए इसको स्टिच करेंगे। अब जितना कपड़ा आपने सिलाई में दबाना हो उस हिसाब से आपने कपड़े को नीचे की साइड रखना है और लेस को इस तरह से ऊपर की तरफ सीधा करके रखना है और किनारे की सिलाई लगा लेनी है। इसी के साथ मैंने दूसरी स्लीव का जो पीस है उसके ऊपर भी लेस को स्टिच कर लेना है। दोनों को हम एक साथ ही बनाएंगे, लेकिन यहाँ पे मैं वीडियो को शॉर्ट करते हुए आपको एक ही स्लीव के ऊपर इसको बनाना बताऊंगी।
अब यहाँ पर देखिए जी, लेस लगाने के बाद अब इस कपड़े को आप चाहें तो अगर ज़्यादा फैब्रिक रखेंगे नीचे की साइड तो आप इसको डबल फोल्ड करके भी सिलाई लगा सकते हो, लेकिन मैंने यहाँ पे थोड़ा सा फैब्रिक रखा है तो इस तरह से मैं बैक साइड की तरफ इसको फोल्ड करके लेस के ऊपर मैं दोबारा से सिलाई लगा लूँगी। ये देखिए, और ऊपर का धागा यहाँ पे मैंने चेंज किया हुआ है, जिस कलर की लेस होगी उसी कलर का हम धागा यूज़ करेंगे। अब दूसरी साइड के पीस को हम लेंगे जो कि स्लीव का है, उसको हमने इस तरह से सीधा करके रखना है और जो पीस हमने रेडी किया है उसको हमने इसके बिल्कुल बराबर में इस तरह से रखते हुए लेस के ऊपर दोबारा से सिलाई लगा लेनी है। जितना हिस्सा आपने कपड़े का दबाना हो उस हिसाब से आपने कपड़े को रखना है। अब ये जो लेस है ये डिज़ाइन वाली है तो हमने इसको ऊपर की साइड रखते हुए स्टिच किया है। अगर साइडों से आप अंदर की तरफ फोल्ड करना चाहो तो आप वैसे भी कर सकते हो। अब यहाँ पे देखें दूसरी साइड के फैब्रिक को भी इसी तरह से आपने अंदर की तरफ टर्न करना है और इस तरह से आपने इसके ऊपर किनारे की सिलाई लगा लेनी है। तो यहाँ पर जी देखें इस तरह से हमने स्लीव को रेडी कर लिया है। अब नीचे की साइड हमने इसमें चुन्नट ऐड करने हैं। तो मैंने आपको बार बार ये बताया हुआ है कि जो सिलाइयाँ हैं वो हमेशा आपको दो लगानी है। अगर आप सिंगल सिलाई लगा के चुन्नट ऐड करोगे तो वो उतनी फिनिशिंग के साथ नहीं लगेंगे। तो यहाँ पे देखें एक सिलाई मैंने लगा ली है, इसी के बराबर में मैंने दूसरी सिलाई लगानी है और यहाँ पे अपने मशीन का टांका थोड़ा सा बड़ा कर लेना है। ये देखिए बिल्कुल इसके बराबर में, इसके ऊपर नहीं लगानी, इसके बिल्कुल बराबर में लगानी है। अब नीचे की साइड का जो धागा होगा उसको आपने इस तरह से खींचते हुए जाना है, उसमें चुन्नट ऐड करते हुए जाना है। अब यहाँ पर देखिए मैंने इसकी टोटल चौड़ाई जो है वो ट्वेल्व इंचेस तक ली है। एक एक इंच दोनों साइड से सिलाई में जाएगा। अब इसी के हिसाब से हमने इसको अच्छे से सेट कर लेना है और इसके लिए हमने एक अलग से पट्टी ले लेनी है जो कि हमने इसके नीचे की साइड स्टिच करनी है। अब यहाँ पे जो हमने पट्टी अलग से ली है इसकी लंबाई यहाँ पे मैंने तीन इंच पे ली है और यहाँ पे जो इसकी चौड़ाई है वो हमने ट्वेल्व इंचेस के हिसाब से रखनी है। यहाँ पट्टी की चौड़ाई मैंने वैसे ज़्यादा ली है, बाद में हम उसको कट कर लेंगे। अब आपने इसको इस तरह से डबल फोल्ड कर लेना है और जो ओपन वाली साइड है उसको कुछ इस तरह से लेते हुए आपने इसके नीचे वाली साइड की तरफ यूँ रखना है और जितना हिस्सा आपने सिलाई में दबाना हो उस हिसाब से इसको रखते हुए हमने इसके ऊपर जो ऊपर की साइड सिलाई नज़र आ रही है उसके ऊपर हमने दूसरी सिलाई लगा लेनी है।
तो सिलाई हमने यहाँ पे लगा ली है। अब एक्स्ट्रा कपड़े को हम साइडों से कट कर लेंगे। अच्छा, यहाँ पे जो पट्टी है जब हम उसको फ्रंट साइड की तरफ फोल्ड करेंगे तो देखिए जो एक्स्ट्रा धागे हैं ऊपर की साइड वो उसके साथ अंदर इस तरह से नज़र आएंगे। तो यहाँ पे जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है जो कि हमने चुनट ऐड करते हुए इसके साथ स्टिच किया था, ऊपर की साइड जो नज़र आ रहा है एक्स्ट्रा फैब्रिक, इसको हम इस तरह से कट कर लेंगे ताकि जब पट्टी को हम फ्रंट साइड की तरफ फोल्ड करें तो वो हमारी फिनिशिंग के साथ नज़र आए। अब यहाँ पे देखें जैसे ही हम पट्टी को फोल्ड करेंगे तो देखें कितनी फिनिशिंग के साथ लग रही है। आप चाहें तो उसको सिंपल फोल्ड करके भी सिलाई लगा सकते हो, लेकिन यहाँ पे हम इसको लेस के साथ स्टिच करेंगे, यानी लेस को इस पट्टी के साथ फोल्ड करते हुए सिलाई करेंगे। तो जो नीचे की साइड सिलाई नज़र आ रही है उसके ऊपर आपने लेस को रखना है और पट्टी को उसके ऊपर फोल्ड करते हुए जितना भी हिस्सा आपने लेस का दबाना हो उस हिसाब से आपने इसके ऊपर रखते हुए किनारे की सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए इस तरह से हमने लेस लगा के इसको रेडी कर लिया है। अब ऊपर की साइड जो हमने पफ बनाया था उसके ऊपर भी हमने दो सिलाइयाँ लगा लेनी है मशीन का टांका बड़ा करते हुए। अब यहाँ से हम नीचे की साइड से इस तरह से धागे को खींचते हुए जाएंगे, उसमें चुनट ऐड करते हुए जाएंगे। बिल्कुल थोड़े से चुनट ऐड करने हैं हमने इसके ऊपर, क्योंकि ज़्यादा फैब्रिक हमारे पास नहीं था। अब यहाँ पे हम इसको बार बार चेक कर लेंगे शर्ट के साथ रखते हुए कि हमने इसमें कितने चुनट ऐड करने हैं, जिससे कि ये स्लीव के आर्म होल के बिल्कुल बराबर आए। तो इस तरह से यहाँ पे देखिए मैंने थोड़े बहुत इसमें चुनट ऐड कर लिए हैं। अब हम इसको डबल फोल्ड करते हुए सबसे पहले इसकी फ़िटिंग की सिलाई लगा लेंगे, जो कि आप अपने हिसाब से जितनी फिटिंग हो उस हिसाब से आप निशान लगा के इसके ऊपर एक सिलाई लगा लें। तो यहाँ पे हम सिलाई लगा लेंगे। यहाँ पे मैंने स्लीव के ऊपर से गोलाई की cutting कर ली थी ढाई इंच नीचे की तरफ करते हुए। उसके बाद हमने इसको शर्ट के साथ इस तरह से रखते हुए चेक कर लेना है इस तरह से, और स्लीव को अब अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए इस तरह से, ये देखें इस तरह से अंदर की तरफ करते हुए हमने ऊपर की साइड पहले इसको पिन के साथ सेट कर लेना है। उसके बाद नीचे वाली साइड को इस तरह से दोनों साइड को बिल्कुल बराबर इस तरह से मिलाते हुए एक साइड के फैब्रिक को एक साइड की तरफ कर लेंगे, ये देखें इस तरह से, और दूसरी साइड की फैब्रिक को दूसरी साइड की तरफ इस तरह से फोल्ड करते हुए हमने इसके ऊपर यूँ सिलाई लगा लेनी है।
तो यहाँ पर जी देखें हमने इसको कंप्लीट कर लिया है और स्लीव लगने के बाद कुछ इस तरह से नज़र आएंगी। बाकी इसकी शर्ट की फुल cutting और Stitching की वीडियो मेरे चैनल पे मौजूद है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर कोई सीखना चाहता है तो वहाँ से सीख सकता है। तो जी आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर न्यू है तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।